Vikas sharma Kisan agri care से। यहाँ पे हम Rajasthan के एक डेजर्ट एरिया में हैं और अगर यहाँ आप अब मैं जो महसूस कर रहा हूँ इतना टेम्परेचर यहाँ पे आप मेरे फेस पे स्वेटिंग देख भी रहे होंगे कि इतना गर्म एरिया इस गर्म एरिया में आ, हमारे farmer हैं सागर जी। और सागर जी इतने डेजर्ट एरिया में एक नेट हाउस के ऊपर गए हैं। पता नहीं मुझे नहीं पता ये कहाँ से इन्होंने लर्निंग की कहाँ से सीखा कि एक डेजर्ट एरिया में नेट हाउस लेके आना और उसके अंदर मतलब cucumber की खेती करना। ये इनकी लर्निंग है इनकी लर्निंग के साथ हम चले इनके साथ। तो सागर जी आपने पहली बात तो ये आपने सोचा कैसे एक डेजर्ट एरिया में पानी की प्रॉब्लम है प्रॉब्लम को
देखिए मैं कई यूट्यूब के ऊपर और घरवारे कंपनी का और आपका भी kisan agri care का वीडियो मैंने दो तीन बार देखा था जनवरी में दिसंबर नवंबर जनवरी की बात है। तो आपका उसमें देख करके मैंने सारा बढ़िया से समझा तो आपसे मैंने आप, आप पर्सनली विजिट करके आया था आपके पास। तो आपने बताया था कि भाई इस सिचुएशन के अंदर इस बजट में हम आपका सेट कर देंगे। तब मैंने मन बनाया था एकदम। पहले क्या है कि लोग बोल रहे थे कि तैंतीस लाख लगेगा और ये बीस लाख लगेगा और चालीस लाख लगेगा तो इतना अपना कैपेसिटी नहीं था।
हम्म, हम्म,
और सब्सिडी के अंदर गवर्नमेंट का अभी आपको पता है क्या हाल है एकदम।
हाँ जी जी।
पचासों हज़ार तो फाइलें अटकी हुई है और वो भी अपनी कंडीशन में देते हैं, नहीं तो नहीं देते। तो आपने इकोनॉमिक बताया फिर यहाँ देख करके सिचुएशन आपने थोड़ी हिम्मत बताई थी कि भाई आप कर सकते हो, इसलिए हम आगे बढ़े।
सर वो उसमें क्या था कि हमें सबसे पहले ना कि हम कभी किसी का स्ट्रक्चर नहीं लगाते हम सोर्स देखते हैं। भाई हम ये स्ट्रक्चर तो लगा दे किसी का भाई पानी का सोर्स क्या है?
हाँ हाँ। हाँ।
क्योंकि ये तो डेजर्ट एरिया जब आपने हमें बताया कि पानी मेरे पास अवेलेबल है आप बारिश का आपकी हिम्मत है कि आप बारिश का इकट्ठा करते हो।
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
बारिश का इकट्ठा करने के बाद आप पाँच छह एकड़ में आपने नींबू भी लगाया है इधर बेरी लगाई है ये आपका नेट हाउस हो गया एक ड्रम स्टिक लगा रखे क्वांटिटी में आपको पानी तो चाहिए ठीक है ना?
बिल्कुल बिल्कुल। ड्रम स्टिक भी लगा रखी है। बिल्कुल बिल्कुल।
इतना मैनेज करना वो भी बारिश के पानी से ये तो मैं आपको ना इसके लिए तो मैं एक अवार्ड होता है ना मैं अवार्ड दे के जाता इसके लिए। भाई इतना पानी इतना पानी मेंटेन करना।
अब पानी एक बूंद भी हम लोग वेस्टेज नहीं जाते। डेजर्ट एरिया में आप बिल्कुल सही बोल रहे हो विकास जी, आप इतनी लंबी यात्रा करके मेरे पास आए हैं तो आपने रास्ते में देखा होगा कहीं आपको कोई हरियाली नाम की चीज़ ही दिखाई नहीं दे रही।
मैं मैं मैंने टोटल डेजर्ट देखा टोटल डेजर्ट।
तो ये भी बाहर से कवर है नेट, यदि कवर खुला होता ना तो लोग आश्चर्य करते हैं कि ये अंदर ये इतना ग्रीन लगा रखा है। अभी तो जो टेम्परेचर जा रहा है चालीस के पार, तब थोड़े से ये पौधे थोड़ा सा नर्वस दिख रहे हैं, नहीं तो सुबह शाम में तो इतना खिला हुआ रहता है जैसे कोई यूपी है, हरियाणा में बहुत पानी के एरिया में आप आ गए हो।
हम्म। दूसरा सर ये था कि आप कॉन्फिडेंसली इस स्ट्रक्चर के अंदर तो आ गए हो। आपको कभी डील के साथ लगा कि इन इतनी दूर हरियाणा में जाके मैं डील करता हूँ?
नहीं नहीं नहीं, एक परसेंट भी नहीं लगा और इतनी फैमिलियर इनका बिहेवियर और आपका सब चल रहा है कि आपने बराबर फ़ोन से अटेंड करके मेरी कोई भी दिक्कत हुई थी उसको आदमी भेज करके आपने रिपेयर करवाया। और छोटी बड़ी दिक्कत तो आती ही रहती है, इतना बड़ा स्ट्रक्चर लेके बैठे हैं, लेकिन आपने कभी भी फ़ोन इग्नोर नहीं किया एकदम से। आपने तुरंत बोला कि भाई कल या परसों दो चार दिन के अंदर आपका ये मैनेज मैं करवा दूंगा, और वाकई आपने आदमी भी टेक्निकल आदमी भेज करके मेरा सही करवाया।
एज ऑन टुडे मुझे कोई दिक्कत नहीं है स्ट्रक्चर से या और मेरा कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। एक दो बार तूफ़ान भी आए थे बड़े तो आ, ये तूफ़ान के अंदर क्या बाउंडर आता है तो नेट को उठाता है। तो आपने स्पेशली वायर पेट वायर भेज करके और ऊपर से मेरा तीन तीन जो दो दो खाने में उसको लगा करके और उसको इतना प्रोटेक्ट कर दिया है कि अभी कितना भी बड़ा बाउंडर है नेट को उठा नहीं सकता। तो ये एडिशनल आपने करके भेजा था एकदम से मैंने तो दिमाग ही नहीं लगाया।
दू, दूसरा
आप बोले कि मैं वायर डलवा दूँगा ऊपर तो नेट को उठा नहीं पाएगा। तो बस वही खतरा रहता है।
सर सर ये ये क्या है कि हाँ ये तो हमारा प्रैक्टिकल चलता जब हमें लगता है कि ये प्रॉब्लम आई थी कहीं पे भाई ऐसा करने से, क्योंकि ये हम ना day by day R N D करते रहते हैं इसके ऊपर।
हाँ हाँ हाँ।
भाई अभी कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको कैसे क्लियर करना है, इन फ्यूचर कैसे होता है।
हाँ हाँ।
दूसरा सर ये है कि आपने ये cucumber पे चले गए, cucumber पे जाने अभी तक इसमें कोई मतलब ये एक हम स्ट्रक्चर लगा रहे हैं।
कुछ भी दिक्कत नहीं आई है स्ट्रक्चर की भी दिक्कत नहीं आई है। cucumber का आपने ही मुझे बीज सजेस्ट किए थे, आपने ही मुझे एग्रोनॉमिस्ट भेजा था, आपने ही सब दवाइयाँ बताई है, आप ही सारा हेल्प कर रहे हैं। आप अभी पर्सनली फ़ोन पे ही बता देते हैं कि भाई ये दिक्कत चल रही है तो मुझे वीडियो भेजिए, मैं आपको उसका सोल्यूशन बताता हूँ। तो हम तो एकदम नए हैं, मैं तो एकदम नया हूँ, ये cucumber का पहली बार लगाया है।
हाँ ये लर्निंग पॉइंट है
और लर्निंग क्रॉप है तो लर्निंग क्रॉप में भी मेरा अभी तक मैं, मुझे तोड़ते हुए पंद्रह दिन हुए हैं और लगभग पचास साठ कुंटल माल मैं निकाल के बेच चुका हूँ और अभी तो इसका पीक आना बाकी है। तो चल रहा है धीरे धीरे। वैसे देखिए छोटी बड़ी तकलीफें बीमारियाँ तो सब जगह चलती रहती है, उसको अपने को ही कंट्रोल करना है।
सर वो वो तो ये तो लर्निंग पॉइंट आप समझ जाओगे कि बीमारियाँ कितनी होती है, कैसी होती है, कब कौन से अगली क्रॉप में।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। अगली क्रॉप में थोड़ा और अच्छा रहेगा।
सबसे अच्छी बात है अगली क्रॉप आपके लिए सर्दी है, उसमें जो बीमारियाँ आप आप फेस करें वो सर्दियों में कभी नहीं आती, सर्दियों में नहीं आती, ठीक है।
बिल्कुल। सर्दियों में नहीं आती। हाँ हाँ।
दूसरा ये है कि आप ने नेट हाउस लगाया, आपके पास ज़मीन भी, आप और रिकमेंडेड करोगे या खुद से और लगाओगे
मैं नवंबर में एक और लगाने वाला हूँ।
नवंबर में? कोई आपके फ्रेंड सर्कल है जिसमें रिकमेंडेड?
हंड्रेड परसेंट। रिकमेंडेड मेरे एक पड़ोसी है, मेरा गांव बाजू में गांव है सरदारपुरा, वहाँ का भी एक सुबह किसान भाई आके गए थे, मेरे मित्र ही है, लेकिन वो थोड़ा सब्सिडी में कंफ्यूज थे। तो उनको मैंने समझा के भेजा है कि सब्सिडी का जितना पैसा आप अपनी जेब से दोगे उसमें तो विकास जी आपका ये स्ट्रक्चर खड़ा करके और आपको फसल लगा करके दे जाएंगे। तो तब उनको थोड़ा सा दिमाग में जचा कि पैसा तो उतना लगना ही है, सब्सिडी में जाऊंगा तो दो साल एक साल इंतजार करना पड़ेगा और बिना सब्सिडी के ये दस लाख में पूरा स्ट्रक्चर खड़ा हो गया है।
हम्म।
और मुझे तो इसमें कहीं कोई चौंतीस लाख वाले में इसमें कोई फ़र्क बड़ा नज़र आया नहीं, क्योंकि मैंने भी कम से कम फलोदी जो है ना डिस्ट्रिक्ट आपका नागौर से आगे फलोदी है, वहाँ पे मैंने कम से कम पच्चीस तीस नेट आउट का विजिट किया था और सब के अंदर उसमें सब्सिडी वाले कोई तीस लाख का था, कोई चालीस लाख का था, कोई तैंतालीस लाख, कोई ऐसा, सारे तीस प्लस ही थे। उसमें मेरे वाले में मुझे कोई उन्नीस बीस का ही फ़र्क नज़र नहीं आया, न तो कोई क्लाइमेट का, न कोई टेम्परेचर का, न कोई अंदर फसल का, कुछ नहीं।
अब सर इसमें सर इसमें क्या होता है, हम भी ये देखते हैं कि जब तक farmer सब्सिडी पे जाएगा, जब तक farmer वो सब्सिडी के थ्रू जाएगा, उन वहाँ पे नंबर ऑफ फाइलें बहुत है, वहाँ पे आपका नंबर आएगा या नहीं आएगा, जब तक आप वेट करते हो तब तक आप लर्निंग स्टेज से निकल जाते हो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हम हम तब तक तो आपका लगा के क्लियर कर देते। दूसरा सर एक बात और, जब हम लगाना शुरू किया था कितना टाइम ऑफ पीरियड लगा आपका लगाते हुए?
पंद्रह दिन में।
पंद्रह दिन में आपका लगा दिया था।
पंद्रह दिन में एकदम रेडी कर दिया था और लगभग आगे के पाँच दिन के अंदर ड्रिप और मल्चिंग और बेड वेड सब बन करके मैंने फ़सल डाल दी थी।
फ़सल डाल दी।
आपसे मेरी मुलाकात हुई थी पंद्रह या सोलह जनवरी को और फरवरी के अंदर मेरा रेडी हो गया था और फरवरी के एंड के अंदर मैंने फ़सल लगा दी।
हम्म। फरवरी के एंड में आपने फ़सल लगा दी।
हाँ।
ठीक है सर, आप एक बार अपना एड्रेस बता दो ताकि कोई farmer इधर आए।
मेरा नागौर ज़िले के अंदर डीडवाना तहसील के अंदर है मोलासर मोलासर कस्बे के पास में है बावड़ी गाँव। मोलासर से पाँच किलोमीटर पूरब की साइड में है और यहाँ पे पानी की ये ये समस्या है कि बोरिंग के अंदर सिर्फ़ पीने का पानी निकलता है। और पीने के पानी का मतलब आप समझ जाते हो कि जब दो चार पशु बांधे हुए हो और खुद का परिवार हो तो पीने का पानी भी पूरा नहीं पड़ता है। उसके अंदर मैंने सोलह बीघे के अंदर पाँच बीघे में तो नींबू लगा रखे हैं। पाँच बीघे के अंदर बेरी के पेड़ है जो बेर का गार्डन है और तीन बीघे के अंदर मैंने ड्रम स्टिक लगा रखी है। पीछे की साइड के अंदर मैंने ब्रिंजल की खेती कर रखी है, डेढ़ बीघे में बैंगन की। ये सारा का सारा ये विकास जी ने मुझे ड्रिप का जो आइडिया दिया था कि आप ड्रिप पे एक बार खर्चा करो और हमेशा उसमें पानी का आप दिक्कत भूल जाओ। इनको मैंने बोला था कि बारिश का पानी हम लोग इकट्ठा करते हैं। मैं बारिश का पानी दस लाख लीटर पानी इकट्ठा कर रखा हूँ, जो लगभग बारह महीने मेरा चलता है।
दूसरा, आप जो रेनिंग प्रोटेक्शन की बात है वो उस पर हम गए हुए हैं।
हाँ हाँ उसमें आप डेमो बता रहे थे कि उसका डेमो आ गया है।
आ, आप आपको सर्दियों के बाद दे देंगे।
तो बस मेरा मेरा हंड्रेड परसेंट फाइनल है, क्योंकि मेरी तो दिक्कत ही पानी इकट्ठा करना है।
सर्दी सर्दियों के बाद आपको दे देंगे। हाँ।
और आप मुझे वन एक के अंदर दो दे रहे हो, नेट हाउस भी लग रहा है और पानी इकट्ठा करने का भी साधन हो जाएगा।
वो सर्दियों के बाद हम आपको दे देंगे।
तो पानी नहीं, पानी इकट्ठा करने का यदि सॉल्यूशन आप किसान भाइयों को बताएँगे ना तो वो 99 परसेंट पोली हाउस में नहीं जाकर के नेट हाउस में जाएँगे।
नेट हाउस में जाएँगे। ठीक है।
क्योंकि इकोनॉमिक पड़ता है और पानी का पानी इकट्ठा हो रहा है। और आने वाले टाइम में तो ज़मीन का लेवल पानी को तो नीचे जा रहा है और सब जगह पीने का पानी बचेगा, मुझे तो ये उम्मीद लग रही है।
हाँ ये तो है। वेस्टेज ऑफ़ पानी की बहुत जगह बहुत बहुत ज़्यादा।
वेस्टेज ऑफ़ पानी बिल्कुल जा रहा है। आपने मुझे वन एल ये ड्रिप सब सजेस्ट किया था। ये इतना बढ़िया रहा है कि यहाँ बालू मिट्टी है। हम लोग एक दिन छोड़ करके एक दिन ड्रिप देते हैं तो मुश्किल से कोई दो हज़ार लीटर पानी लगता है पूरे नेट हाउस में और पौधा एकदम दुरुस्त रहता है एकदम। ऐसे और लोग फोर एल एल पी एच का लगाते हैं तो उसमें पानी वेस्टेज जाता है नीचे।
हाँ उसमें लीचिंग हो जाता है, आपकी बालू मिट्टी लीचिंग हो जाता है, नीचे चला जाता है।
लीचिंग पूरा पूरा नीचे चला जाएगा, तीन लीटर पानी नीचे चला जाएगा, एक लीटर काम आया।
तो आप ए, एक लीटर एलपीएच लगा के चार चार बार पानी दे सकते हो।
हाँ चार बार, इसीलिए तो मैंने इतना फैला लिया है एकदम पूरा।
हाँ, हाँ। तो आप हमारे जो यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं उनको क्या बोलना चाहते हो?
देखिए, मैं तो यही बोलना चाहता हूँ कि इन, इनका सर्विस में और मैं, मुझे तो कोई दिक्कत अभी तक आई नहीं है और मैं भी पहले डर रहा था कि मैं इतनी दूर हरियाणा इनके पास में जा रहा हूँ, तीन सौ सत्तर किलोमीटर दूरी है, लेकिन इनसे मिलने के बाद में गरवारे के जो रिप्रेजेंटेटिव है अखिलेश जी, इन्होंने दोनों ने मिलकर मुझे कॉन्फिडेंस दिया और मेरा कोई भी पैसे के लेन देन में, कोई माल में, कोई माल की क्वालिटी में, कोई क्वांटिटी में, किसी में भी एक रुपये का हेर फेर किया नहीं और माल जितना बोला था उसके हिसाब से एकदम पूरा एक्यूरेट इन्होंने भेजा।
और लेबर इनकी आती है, लेबर में इनके तीन साल तक का इनका वारंटी गारंटी रहता है स्ट्रक्चर का। तो ये कोई भी कुछ वैसे तो कमी आई नहीं, लेकिन उन्नीस बीस कहीं यदि थोड़ा बहुत आता है तो इनका आदमी आता है तुरंत आकर के दूसरे दिन ठीक करके चला जाता है। तो अपने को दिक्कत कहाँ है एकदम। और जितना इन्होंने बिल में कोटेशन भर करके दिया था उसमें एक रुपये का ही मेरे का डिफरेंस आया नहीं। जितना इन्होंने कोटेशन बताया था एक्यूरेट उतना ही माल आया। कोई इधर उधर की मुझे अंदर की कहीं कोई बात नज़र आई नहीं। इनके व्यवहार एकदम सही है और बातचीत से और से मुझे तो एकदम फैमिलियर लगे एकदम। और साथ में फिर ग्रेविरा जैसी कंपनी इनके साथ में है, ये ये ग्रेविरा के डीलर है उस एरिया के। और ग्रेविरा को आप नेट पे सर्च कीजिए एकदम से, ये फाइव स्टार कंपनी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, बावन कंट्री के अंदर इनका काम चल रहा है।
हम्म। सर हम इस कॉन्सेप्ट को लेके आए थे ना गरवारे के वी फाइव के साथ, हम इसीलिए लेके आए थे कि फार्मर को लो कॉस्ट पे जो बहुत सारे फार्मर नहीं लगा सकते तीस चालीस तीस चालीस लाख रुपए, इस कॉन्सेप्ट को तभी लेके आए थे कि वी फाइव नेट के साथ और
हाँ बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा किया। मैं बोल रहा हूँ कि कितना आपने इसको इस लेवल पे ला दिया है कि अभी कोई भी इसको अफोर्ड कर सकता है। और ये फसल, चलो हमारा तो लर्निंग फसल है, <clears throat> फिर भी अच्छा जा रहा है। एक दो फसल ले लेंगे तो एक साल के अंदर तीन फसल का साइकिल चलता है, तीन में तो इसकी कॉस्टिंग आराम से निकल जाएगी। और डेजर्ट एरिया के अंदर ये ऐसा फसल कार और कार ग्रीनरी और आपको मिल रहा है, क्या चीज़ चाहिए?
ग्रीनी ग्रीन ठीक ठीक। धन्यवाद सर वीडियो देखने के लिए। और आपको अगर कोई हेल्प चाहिए आपको यहाँ पे नंबर दे देंगे, एड्रेस है सर का। अगर यहाँ लोकल आदमी को किसी को विजिट करना है तो लोकल आदमी विजिट करके इनसे नॉलेज ले सकते हैं, सागर जी से, इनसे कोई क्वेश्चन है इनसे क्वेश्चन कर सकते हैं।
आप बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
धन्यवाद।